अपने अपने छेत्र की खबरें देखने के लिए बने रहे हैं हमारे साथ सुरुआत करते हैं खबरों का सिल्सिला उत्र प्रदेश में महिलाओं के नाम पर दीवारों को नए नए स्लोगन से रंग देने वाले जुवानी योद्धा दरेंदगी की वारदात के बाद कहीं नचर नहीं आते जनपत जालाओं के कोच के गाउं से उठी चीखे जब लखनों में बैठे सत्ता के मठादेसों के कानों तक पहुंचती पहुंची तो सत्ता की पिसानी पर कोई बाल नहीं पड़ा और एक बार फिर जनपत जालाओं के धर्ती पर दरेंदों ने इंजेक्सन लगाने के बहाने बुला कर महिला के साथ बड़ी वारदात को अंचाम दिया है जिसके बाद बची है सिर्फ बेबसी और लाचारी दरसल जनपत जालाओं के कोच कोटवाली छेतर के अंतरगत चांदी गाओं का एक मामला है जहां एक युवक ने महिला को इंजेक्सन लगाने के बहाने अपने घर पर बुला कर दुसकर्म की घटना को अंचाम दे डाला इसके बाद पुरित महिला ने पुलिस को सुझना दी लेकिन पुलिस के पहुंचने से पहले ही आरूपी मौके से फरार हो गया वही पुलिस ने पुरित महिला को डाक्टरी परिक्षन के लिए भेडिया है और साथ ही आरूपी की तलास में पुलिस की टीमे जुटी हुई ह खर बयान वीर खाके के आकाओं से बस इतना ही फ़र शवाल हैं कि जिस खाके को पहन कर सहर भर में खुमते हैं आप उसी का एक बात खातम कैसे हो गया यह सिर्फ महिला के साथ दुसकर के वारदात नहीं है बलकि खाके के किबाल को कुछल करकर रख दिया है डाला है समक पर हाथ और आप सिर्फ जाहच का हवाला देकर अपनी जिमेदारियों का निर्वान करते हैं अब गलत काम किया आपके साथ इंच्शन काय का लगना था इस तो डॉक्टर है क्या वो क्या बाल्डर था कौन था अब जब आप इसके घर पर गए थी इंच्शन लगवाने के तो अपनी यह गलत काम कि आस आपने किसको सूचना दी इसकी कि पुलिस में आपने तहुंणा दी क्या गार्वाई कीतीशन है काई ड्रशाब जो मामला आया है आज क्या है नस और हमारे यांड हुझळ चांगनी से महभी वाएंगे ड्यक्रेशन के लिए लाएगी है कि बहुण वह तो ने बाहर परिच्छन के लिए किया गया है ताकि गानेको लोगिस्ट के दोड़ा आंधरे परिच्छन कीया जा से आजमगड के माराजगन से खबर है जहां मुखे चिकित साथिकार आजमगड दो रात हानो पर तेनाथ महिला कांस्टिवल को चिकित स्किया परस्तितियों से निर्देश दिया गया है निर्देश के अनुपाला में डाक्टर प्रभिन चौधरी चुकित साथिक्षक सामदाइक स्वासकेंदर महाराजगन द्वारा कोतवाली महाराजगन मित्यनाथ महिला कौंस्टिवल को प्रात्मे कौप्चार की ट्रेनिंग दी गई डाक्टर सब्सक्राम में महिला कौंस्टिवल को पट्टी बादना स्वसंत तंदर की दिक्कत दिल संबंदी परसाज़ों के साथ साथ वर्निंग केस में फ्रात्मे करोफ से क्या करना चाहिए आदकी जानकारी दे गई है क्या कुछ कहा डाक्टर प्रभिन चौधरी चौधरी चौध अगर वह करने कंडिशन जोगी तो मरीज को इस त्रेट नहीं लिटा ना उसको बाहें करवट पूरा इदम करके फुल इटा देना है वह मिट करेगा तो वह सीधे बाहर निकल जाएगा ठीक है जैसे हो फें जैसे यह होता है यहां गले पे एक होती है ऐसी दो नलिया होती ह हुआ होती है साथ के नहीं होती है अगरा उसको करवट नहीं लेंगी तो वह जो जो%, तो यह द्यान देना है कि अगर सर में चोट लगी यह वार बार करा कि उल्टी आएगी तो इसको बाहर टकुट बेटा देने जह ज़िए देना तो सीधा लिटा कि नहीं लाएंगे मैंने बता दिया कि अगर चोट लगती है तो आपको पूरे हाथ को अच्छे से सब करना है कि वह हाथ नहीं पाए उससे क्या होता है कि फर्दर स्वलिंग आगे नहीं पढ़ेगी फिर ठीक है इतना जुरूर करना है आपको और एक बैंडेज अप्लाई कर देना अगर कहीं महराजगन जन्पत के कोतवाली थाना च्छेतर के बिंदवालिया गाउं में पटिदारों की बीच चविन विवाद में जमकर लाठी रंडा चलने का वीडियो सोसल मीडिया पर वारल हो रहा है वारल वीडियो में महिला आए लड़कियों को दोड़ा कर एक युवक रंडे से मार रहा है कोतवाली थाना च्छेतर के बिंदवालिया गाउं का फुरा वीडियो है जिसमें दो पटिदार आपस में चमिन विवाद को लेकर पहले कास्वने कि उसके बाद देखते ही देखते ही दोनों पक्ष आमने सामने हो गए गाली गलोज के बाद दोनों पक्ष सर आज के लिए भेजा गया है और सदेख्षक ने बत्या कि कोतवाली पुलिष ने इस मामले में दो महिलाओं को सांदी बंग में चलान किया है क्या कुछ का प्रदीव गुप्ताइस पी महराज गंज ने आपको सुनवाते हैं इसमें मुकर्दमा पंजिकरत कर लिया गया है दो महिलाओं को गिरिफ्तार भी किया गया है ज्यादा महिलाओं ही थी इसमें अपस में बाकी जांच की जा रही है एक महिला के सार में कुछ चोट आई है वो ठीक है अब तक सब क्या करें दो महिलाओं की गिरिफ्तारी है और बाकी जो अनले लोग है उनकी भी गिरिफ्तारी का प्रयास हो रहा है आजमगड में विकादिनों पुलिस टीम पर हमले करने वा फुलिस कार में बादा डालने के मामले में पुलिस अदिक्छक के निर्देश पर दिदार गज़ पुलिस ने रविकान सहीट को उनके कुछ साथियों के रप्तार कारिब जेल भेई दिया था जबकि फुलिस सांसति उमा कांथ पहले से जेल में बंद है पुलिस सदिक्षक ने बताया कि उमा कान ते यादो रविकान सहित उनके कुछ साथियों के वोपर गैगेश्टर के तहत कारवाई की गई है साथ ही वारंट बनवाये जा रहे हैं कि इन लोगों ने क्राइम के बल पर कितनी संपत्य कठा की है जिसके जबते की कारवाई की जा रही है आज सुनाते हैं कि इस पारे में क्या कुछ का इनकी पूर्व हिस्ट्रीक को समलित करते हुए जो इनके द्वारा जो माफिया गिरी चलाई जा रहे थी उसको दस्टे के तरखते हुए उमाकान ज्यादा रविकान ज्यादा और उसके साथियों पर गैगेश्टर एक का मुपद्वा थाना दिदारदाज में दर्ज किया इनके वारेंट बनवाए जा रहा है क्योंकि यह लोग जेल में हैं और इसको पराद इनकी पापर्टी जो कि द्वारा क्राइंट से अर्जित की गई है उससे सीजर करने की तारवाई की जाएगी यूपी के और यह जनपद में आज यूपी के प्रोसियम अखले स्यादव जितमल तसे जितर की बाबर पुरकस्त वेश्चित के जच्ठावस में पहुचे जच्ठावस में प्रोसियम अखले स्यादव के पहुचे जच्ठावस में प्रोसियम अखले स्यादव के पहुचे जच्ठावस में प्रोसियम अखले स्यादव के पहुचे जच्ठावस में कहीं भी बीटियां, महिलाएं, सुरक्षित नहीं है डायलेक 122 वा अम्बूलेंस अपा सरकार की दिन है जिसे भी वर्तमान सरकार ने विगा डाला आगामी चुनाओं को लेकर प्रुवसियम ने बताया कि वर्स 2022 में सभी चोटी पार्टियों को सामिल किया जाएगा लेपटॉप देगे, कॉलेज, इनिवस्टी, मेडिकल कॉलेज बनाएगे सड़के अच्छी बनाएगे, एक्सप्रेस बनाएगे हमारे मुस्पर्टियों तो एक्सप्रेस बही बना रहे है तो समाजवादी उन्हें आगे बढ़ाएगे अपने जितने भी 559 नव Vorteil हो समाजवादी के हमारे में घताव.. हमारी के बड़ी संदामे काहणश है और जिनके बुलाने पर हम सब लोग आएगी चाय पर अभी चाय बिले किसकी पात पहले स्वागत और आपको बात जीए। उसके बात चाया और चाय पर मिलना इससे ज़शा कुछ हो नहीं सकता है जाए पे बुलाका और वो जाए चाए पे बुलाका तो फोर यादगार होती है लेकिन इनन पहनाई इतनी बड़ी है डीजल पेटरॉल की इतनी कीमत पड़ गई है कि इस से जादा चाए का नुफसान को इकर डिसेता था जो भारती जंता पाटी करती है अगर भारती जंता पाटी से जाना जाए और पूशा जाए कि जंता आप ये सुनना चाहे कि आखिरकार इसका करण क्या है कि आप महगाई दिन में के दिन पढ़वा रही है जीजा की कीमत पढ़ गए पैट्रॉल की कीमत पढ़ गए और जिस समय की कीमत बढ़ती है जो समय बजार में और पूरी की पूरी समाज में महगाई आजाती है तो ये सरकार जो कीमते बढ़ा रही है वो कहीं नगई महगाई बढ़ा रही है और इतनी महगाई बढ़ गई है कि जिसकी हम घर्पना नी कर सकते हैं। बुझगा जैसी जो फ्री रोजना करीमों के इस प्रिटर भी नी भजा जाए जाए। महगाई बढ़ रही, काम है नी नौजमानों पे, नौफरी है नी, भोजगा है नी। यही नौजमान पार्टी जन्ता पार्टी से जानना चाहते हैं। कि आपने बड़े-बड़े बाते किये थे, आज हमारे हाद में काम, भुजगा नौफरी क्यों नी कियो नहीं है। किसान जो सबसे जादा मैनत करता है, इस बैसे हमारी के कारण संगुष बंद हो गया। चोटी दुगाने बंद हो गए, ठेले लगाने बाने लोगों को हमें केहते रहना पड़ा, कारवार ठप हो गया, दुकंदार हो गया। पुलिस दिख्षक बलिया, डाक्टर विपिन तड़ा के निर्देशन में, त्रेस्टरे पंचाई चुना अकुले के रवायत सराब के तसक्र के बितला जारा भियान के करम में, थाना कौतवाली बलिया पुलिस को बड़ी सपलता हाथ लगी है, कौतवाली पूलिस ने 310 प पुलिस की सब्सक्राइब में, पुलिस ने ओज़ा की हत्या के घटना का परदा फांस करते हुए आरोपी गिरफतार के उसके पास हत्या में परव्यक्त असलाह भी बरामत कर लिया है, ग्यात हो कि उनिस फरवरी के रात को लल्लू भी ने जो उज़ाए के काम करता था उसक लेकि दिनांक उनिस फरवरी को एक हत्या हुई थी, जिसमें एक लल्लू भी नाम का आदमे लगबक्स बासट वरसी व्यक्ति की हत्या हो गई थी, हत्या सर पे चोट पहुचाई गई थी, जिसके वज़ा से हुई थी, और उसमें तमाम तरह कि हमनों ने पुलिश का प्रया सोखा, दूसरे का भूत लेकर के हमारे उपर चुछा देता है, जिसे उसी आशंका में मिसकंसेप्शन में मैं कह सकता हूँ, उस भरम में आकर के और काफी उससे दुसमनी उसके दिमा में चड़ गई थी, जिसके बजाए से दो लोग संतोश बिंद और कल्लू बिंद ने मि कर जोसी गाओं के निवासी है, लोकापुर थाना पढ़ रही, जनपद मिर्जापुर ने मिल करके उसी दिन रात में हत्या कर दिया था, उसको मुवाइल लेक चले गए थे, बाद में मुवाइल और सारी चीजें बरामत हो गई और हत्या के जो प्रियुक्त समान थे, जो उनका हथवडी थी और जो फरशा था, साथी शाथ उसके कान से उसने जो है, जो मुर्खी पहना था उसके सोने की, उसको भी बरामत कर लिया है पुलिस ने, और इन्होंने अपना जुर्म कबूल भी कर लिया है, इसके वाद से हम लोंने इसको विधिक साक्षी में एकसेप अपलातीक ग्रप्तार की आवर के बास से भारी मात्रा में गारामत किया है, ग्रप्तार आरू के खिजराफ फेले सिव्छ की और मुकदमे दर्जें, आरूपी ने भी गांजा के तसक्रिए की सपलाई की बात कबूल किया है कितनी बार जेल गया हूँ? किस हाथ से करते हो अच्छ आब राइक स्राय में किस हथसे किये हो नाम क्या है निल्केस है कि दाहिने हाथ से निल्केस लिखते हो अच्छ अच्छा एक है एक कायोगदान है बाकी विफलताओं का जीमिदार मैश्यम कारक्रम में उपस्तित स्यों सिक्छा देशक योगेंदर कुमार सिंग ने कहा कि आज सिक्छा गच्छत हो रही है मोबाइल से तमाम डिजिटल संसादन बच्चों को ग्यान दे सकते हैं लेकिन उनके आत्मी जिला वैस्तिक जादिकारी ने किया नगर के बीईयो महेंदर प्रसाद ने कारक्रम को सफल बनाने है सभी की युगदान को सराहा उप महाप्रवंदक एउनियन बैंक मनोज सर्मा ने सभी सिक्छक सिक्छकाओं के समक्च मिसन प्रणा को कैसे सफल बनाया जाए इस पर अप प्रतिभा सिर्वास्तो डायट मेंटर प्रितिक कोड इंद्राशन पांडे निहराय आलोग स्रिवास्तो धननजय मिस्ट्रा कहलास विजय वर्गी को मुमेंटो प्रदान किया इस अवजर पर डाक्र मनेश तिर पाठी आलोग जैस्वाल सुरेंद्र सिंग बिजे सिंग वल्दा जादों के देख्षता में संपन हुई बैठा का संचालन महा सची महरी परसाद दूबे ने किया बैठा के में गुपाल पर विधायक नफी सहमत को सुननी वाक फो गोड का निर्वीरोत सदसे बना जाने पर राज्टेर देख्षत अखली स्यादों को धन्य बाद बैठा को सहमत करते हुए पुरुसांसद बर्यारी बावु ने कहा कि मौक्य मंतर योगी की भासा राजनी तिक बेक्त की ही नहीं है बलकि सब्ता में मधांत तानर्शा की तरह है पुरु मंतरी दुरकप्ठाद यादों ने कहा कि सदन में नियमों के सच जड़ा जा रही है सबैसे पहले मिनिटों में सदन कारवाई पुरिकर ली चाह रही है पुरु रस्वांसद रमा कंतियादों ने कहा कि भाजबा प्रसाचन के सार इतन चात्युनाओं को जीतना चाहती है जन्पत आजमगुड में उनकी मंसा सफ़न रही होने दी जाएगी विधाय कल्पनात पासवान डाक्टर सग्राम यादवन अफिसामन ने कहा कि मोधियोगी लोग तंतर का कलाग खोड़ कर रजाज तंतर कायम करना चाहते हैं उन्दागर्दी अफ्राद वलतकार फर्श्टाचारव महंगाई चरम सीमा पौरे जमकुर से खबर है जहां चंद्रमा रिसी आश्रम सीलनी में होमियोपाइथिक मेडिकल एसोसियेशन आफ इंडिया के पुरवा ध्यक्ष स्वर्गी डाक्टर गुलाब चंदर वर्नवाल की छठवी पोने दिधी का आयोजन किया गया कारकरम का सुबरम हमारी के राष्ट्रिय कारकराणे सदस्य डाक्टर भक्त वत्सल होमियोपाइथिक मेडिकल कॉलेज के प्रचार डाक्टर राजेंदर सिंग राजपोत होमियोपाइथिक मेडिसीन बोर्ड के सदस्य डाक्टर स्पी तिवारी वम हमाई प्रदेश कारकरा संगनात्मक कार्यों से भी बड़े निपूर थे उन्होंने उने स्वेक्यानबी में चतुर्थ परांतिय होमेपायथिक सम्मेलन अत्र प्रदेश हमाई की तत्तोधान में सभी के सयोग से आजमगड में करवाया था उनका पूरा जीवन होमेपायथिक के प्रती समर्पित रहा होमेपायथिक मेटिकल कॉलेज के प्रचाय डाक्टर आजेंदर सिख्दाजपूत ने कहा कि डाक्टर गुलाब चन जी की समृतियां को हम कभी नहीं बोल सकते डाक्टर गुलाब जीराज के होमेपायथिक मेटिकल कॉलेज आजमगड में लेक्शरल थे उनका जीवन साध् परिवार जनों ने हवन पुजन में बिक्षारोपन कर डाक्टर गुलापचन को याद किया कालीन परिवेफ में उनने डाक्टर जूगुल फिशोड जैसे वेक्षिक को जो कि तालीन समय में सीशियर के अज्यमाई के रास्त्री अज्यक्ष दे काम करने की प्रेवादी जो आज भी हमनों के साथ सत्त चल लही है मेरे जीवन में उनका बाउट भूमय परच्छी के प्र इसमें अस्थानिय गाउनिवासी दर्जनों लोगों को खलकी वा गंभीरे चोटाई है इस बात की चर्चा पूरे छेतर में चोरो पर है वज़े स्थानिय सेंपूर बसाईया अचलिपूर आतकाउनिवासी का आरूफ है कि वीती रात करीब साथ से आठ की संख्या में भैस इसमें जो भी दोसी होगा उसे खिलाफ सक्त करवाई की जाएगी है सुनवाते हैं ग्रामलो की बात मेरा नाम मोनु पांडे है मेरे पिता जी का नाम स्यामनायन पांडे है कल रात में यह लोग करीब बारा बचके चालीज मेंट पैतालीज मेंट पे आये और पीक लेकर के चार-पांच लोग उसके बाद जो मेरी भैस को छोड़ ले गए और मारे पीटे भी जिसमें जो हमार मेरे पिता जी गायल हुए माता जी गायल हुए चाची गायल हुए और बच्चे भी गायल हुए है अब लोग खाने प्रात्ना पत्र देने जा रहे हैं हम लोग कर Whooफ श्राओ लोग गायल है ड्या जाए जात्य तरहुवाव क्यों लेठ के लगाए ताने लोग तैने लोग ते लाना कि यह था नहीं खादा रहा हुए अच्छा जोह त्हाँटासे ना चरठ किंटाए ल्एज़ रहा था किया पार स영हें है कुछ गाड़ी प्रिकप रहा है जिला कांग्रेस कमेडी के अधेक्ष प्रविन कुमार सिंग के अधेक्षिता में कांग्रेस चनों के वैठाक M.I.M. कुछ प्रविन कुमार सिंग ने कहा कि सभी ब्लाका देक्ष अपने ब्लाकों से 10 मार्च तो जरे किस तक प्रत्यासियों से आवे दिन प्राप कर जिला का रहला प्रोप्लाप्स कराएं उस पर पंचायच चुनाओ का मिटी विच्चार का अंतीम दूने लेकर प्रत्यासियों प्रदिस में अप्राद्च रम पर है जंगल राज के एस्थिती है तो वही तीन किसान बिरोधी काले कानून को लेकर किसानों में आकरों से हमजन्दा के वीचा करग्राप पंचाय तस्थर पर चवपालों के माददम से जन बिरोधी सरकार की पोल खुलेंगे और अपने प अप्रद्च रम करके अत्रावडिया च्षेतर के वुढ़नपूर गाउं में जैसे ही अवारा पस्वों से रहत मिली लेकिन अब निलगायों का आतंक से अब किसान परिसान है बता दे कि वुढ़नपूर को इलसा बलाक के नेपूरा गाउं के किसानों कारूफ है कि हम परिसान के बाते हैं कि इन पूरा गाउं के वार्षी है कि समस्था है कि चार पांच विजार यहां जो मिला करके है सब लिलगा खा जा रहे है दिन वर पांच वर साथ बार हाग ना पढ़ता है लेकर हाग के आई फिर तुरंद जो है आदे गंड़े गंड़े खेक वह जब एक दुक का कभी आ गए तो आ गए उनसे उत्रा नुकसान नहीं लेंड़े नील गाया यहां पचा सो साठों की संख्या में घूम रहे हैं पूरा PM फूर फूरा च्षेत परिशान दिन भर यहां जàधा बर 17 विजा에 बार हां नहीं रसा पिधार आंब चार इयों इन एकि म उन्हें समान समारों किया इस तो नहोंने कहा कि अधिवक्ताओं कि हर्समस्याओं को वभीधान परस्द में उठाएंगे आजम गड़जिले के मुलनी मासी वभीधान परस्द सदसे लाल भीहर यादो जो पीसे से अधिवक्ता भी है आज उनका डेश्टिट वार में अधिव प्रफद किया इस तुरा अधिवक्ताओं ने उन्हें अंगवस्त रूब मुमेंटों देकर समान किया तोरा मीडिया से बात करते हैं लाल भार यादों ने कहा कि उन्होंने इसी का चहरी में 15 वर्सों तक काम किया इस परिवार में हमें बुलाकर हमारे परिवार के लोग हम जा सके और अच्छे से अच्छे नियम काम बना सके क्योंकि भारत के समयधान और देश की सारी नीतियों को पढ़े रहते हैं और इनको समान बेक्ट से ज्यादा जानकारी होती है इसलिए अधिवक्ताओं का प्रदिनित्यों महा होना चाहिए उन्होंने कहा कि जो अधिवक कि चमर की ब्यूसता हो साथ ही जिकाओं को स्च्छास बीमा अविस्मान उद्ना के तःत कम से कम पांच्छ लाक निस्ट सुल की ब्यूसता की जाए नहीं कहा कि इन सब मुद्दों को अभीधान परस्द में उठाएंगे उस अपने परिवार में हमें गुला करके, हमारे परिवार के लोग ही हमारा सुन्मान कर रहे हैं, बड़ी खुशी हमारे लिये कोई नहीं हो सकती है, हम चाहते हैं कि विदान पर सत्म पर्षद में जिस तरह से प्रधान के BDC के विदान परसत के सदस चुने जाते हैं, सिछकों से विदान अधिवक्ताओं से भी विधान तरिशक्त के अंदर सदस चुने जाएं ताकि ये अधिवक्ता वहां पहुंच करके अपर हाउस में समाज की बातों को पहुंचा सकें और अच्छे से अच्छे नियम कानून बना सकें क्योंकि भारत के सम्मेदान और देश के सारी विधियों क पढ़े रहते हैं और इनके पास ज्यादा नालेज होता है सामान व्यक्ति से इसलिए इनका प्रत्निधित वहां पर होना चाहिए और इनके मृत्तु के उपरांत जो 70 वर्थ के लोग हो चुके हैं उनके मृत्तु के उपरांत उनको उनके परिवार को मिनमम 10 लाख रूपया आर्थिक शहायता मिलने चाहिए और जो हमारे जुआ दिवक्ता का चहरी में आते हैं वह पैसे के अभाव में बहुत कठिनाईयों से अपना जीवन व्यतीत करते हैं येसे अधिवक्ताओं के लिए मिनमम 5 वर्थ तक 5000 रूपया प्रतिमां के हिसाब से उनको भत्ते की रू स्वास्त दीमा आईसमान योजना के तहथ कम से कम 5 लाक रूपय का इनको अन्मी सुल्प इलाज की दिवस्था हो और 65 साल के बाद इनको ब्रिधा पिंसन की व्यवस्था दिवक्ताओं की की जाए ये हम उस्तर प्रदेश की सरकारते जिरान परिश्थ के अंदर मांग करें स्वास्तर प्रदेश